बच्चों, ये वीडियो मैं पार्ट वाइज बना रहा हूं। यदि आपको इस चैप्टर के सारे वीडियोस पार्ट वन से लास्ट पार्ट तक देखने हैं तो आप प्लेलिस्ट देख सकते हैं। प्लेलिस्ट देखने के लिए वीडियो के नीचे यहाँ क्लिक करें, आपको होम वीडियो प्लेलिस्ट दिखेगा। अब आप यहाँ क्लिक करें प्लेलिस्ट बटन पर तो आपको ये प्लेलिस्ट दिखेगा। यदि आपको और भी प्लेलिस्ट देखने हैं तो आप यहाँ क्लिक करें, उसके बाद आप यहाँ क्लिक करें तो आपको ये सारे प्लेलिस्ट दिख जाएंगे। यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट हैं। अब आपको जो चैप्टर पढ़ना है वहां क्लिक करें तो आपको पूरा वीडियो मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पूरा वीडियो मौजूद है और आप इसे पढ़ सकते हैं।
यह वीडियो विज्ञान यह वीडियो विज्ञान क्लास टेन अध्याय दस प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन का पार्ट दस है। इसके पहले के वीडियो यानी पार्ट नाइन को आप जरूर देखें। वहां पर मैंने लेंस के बारे में बताया है, गोलीय लेंस के बारे में बताया है और हम लोगों को जो दो प्रकार के लेंस पढ़ने हैं, उत्तल लेंस तथा अवतल लेंस, इसके बारे में बहुत सारी चीजें मैंने बताई हैं। तो वहां पर एक बात मुझसे छूट गया था कि यहाँ पर जो लेंस होगा उसका दो वक्रता केंद्र होगा और दो फोकस दूरी भी होगा। तो अब हम लोग उसको आगे बढ़ाते हुए किरण आरेख के बारे में पढ़ेंगे कि किस प्रकार से उत्तल लेंस का और अवतल लेंस का किरण आरेख खींचा जाता है। तो यहाँ पर एक और चीज हम लोग को देखना है उसके पहले कि कौन-कौन से प्रकाश की किरणों को हम लोग यहाँ पर गुजारते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने दर्पण में बताया था, यहाँ भी तीन प्रकार के प्रकाश की किरणों को हम लोग लेंगे। तो सबसे पहला क्या होगा, वह होगा मुख्य अक्ष के समानांतर। तो मैंने बताया था कि जो मुख्य अक्ष के समानांतर प्रकाश की किरणें गुजरती हैं वह फोकस पर मिलती हैं या मिलती हुई प्रतीत होती है। तो जैसे आप देख सकते हैं यह है मुख्य अक्ष। तो सबसे पहले किरण आरेख को बनाने के लिए हम लोग को मुख्य अक्ष के समानांतर एक खींचना है। आप देख सकते हैं पहला हम लोग क्या खींचेंगे, मुख्य अक्ष के समानांतर, तो वह यहाँ पर एफ से गुजरेगी। कहां से गुजरेगी, एफ से गुजरेगी। आपको मैंने बता दिया है यह पारदर्शी होता है और इसमें क्या होता है, अपवर्तन होता है। तो प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर जब आती हैं तो एफ से गुजरती हैं। यदि हम लोग देखें यहाँ पर, और ये अभिसारी हैं यानी कि एक जगह केंद्रित होती हैं, ये मैंने आपको बताया था। लेकिन यदि हम लोग अवतल में इसको बनाएंगे तो मुख्य अक्ष के समानांतर यदि हम लोग प्रकाश की किरणों को इस प्रकार से गुजारेंगे तो ये अपवर्तन के पश्चात ये फैलती हैं। मैंने बताया था कि मुख्य अक्ष के समानांतर जब प्रकाश की किरणें आएंगी तो वो फैलती है, इधर क्या हो जाएंगी, फैलती हैं। लेकिन जब आप पीछे इसको मिलाएंगे तो यहाँ पर ये क्या होगा, मिलता हुआ प्रतीत होगा। तो ये पहला हम लोग रे का यानी कि किरण का उपयोग करेंगे किरण आरेख को खींचने के लिए, ये पहला है। दूसरा जो सबसे आसान है वो आप देख सकते हैं, यदि ओ हम लोग एक किरण को ओ से गुजारते हैं तो यदि ये ओ से गुजर रहा है तो यह इधर ही चला जाएगा। इस प्रकार से अवतल में भी ओ से यदि कोई गुजर रहा है तो यह यह प्रकाशीय केंद्र है इसका, तो ओ से यदि ये गुजर रहा है तो यह इधर से ये इधर चला जाएगा। इसका भी हम लोग उपयोग करेंगे। तो पहला हम लोगों ने क्या देखा, यदि पैरेलल होगा तो एफ से गुजरेगा। तो दूसरा हम लोग देखते हैं, यदि ये एफ से गुजरता है इस प्रकार से तो ये पैरेलल हो जाएगा। यदि ये एफ से किरणें जा रही हैं तो ये क्या हो जाएंगी, पैरेलल, यानी कि समानांतर हो जाएंगी। तो यदि समानांतर हैं तो एफ से गुजरती हैं, और यदि एफ से गुजरती हैं तो क्या हो जाएंगी, समानांतर हो जाएंगी। इस तरीके से आप यहां भी देख सकते हैं। यहां से यदि हम लोग देखें इस प्रकार से, यदि हम लोग अवतल दर्पण में देखें तो एफ से गुजरती हुई यहां पर यदि प्रतीत होती हैं तो ये भी क्या हो जाएंगी, पैरेलल हो जाएंगी। तो ये आपने तीन देखा, तीनों किरण का हम लोग उपयोग करते हैं किरण आरेख को खींचने में। सबसे क्या हो, पहला क्या हो गया, समानांतर है तो एफ से गुजरेगा, यदि एफ से गुजरेगा तो समानांतर है, यदि प्रकाशीय केंद्र से होकर जाता है तो वो गुजर जाता है। तो ये इन तीन रेखाओं किरण का उपयोग करेंगे हम लोग और फिर हम लोग किरण आरेख को खींचेंगे। अवतल दर्पण में भी देख सकते हैं, यदि समानांतर खींचते हैं तो एफ से गुजरती हुई मिलती है, यदि एफ से जाती हुई प्रतीत होती है तो समानांतर होती है, और यदि ओ से गुजर रही है तो गुजर रही है। तो चलिए अब हम लोग इस किरण आरेख को पढ़ते हैं। तो जैसे मैंने आपको पीछे के वीडियोस में गोलीय दर्पण में किरण आरेख को बनाना सिखाया है, ठीक इसी प्रकार से हम लोग लेंस में भी किरण आरेख को सीख सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे, यदि मैं यहाँ पर लेंस बना रहा हूँ तो मैंने बताया है कि यहाँ लेंस में ये क्या है, ओ है, ये है एफ, ये है एफ वन और ये क्या है एफ टू, ये है सी वन और ये क्या है सी टू। तो यदि हम लोग यहाँ पर लेंस में प्रतिबिंब को बनाना चाहते हैं तो बिंब की स्थिति को हम लोग को सबसे पहले याद करना होगा। तो सबसे पहले हम लोग बिंब की स्थिति में देखते हैं, जो मैंने छह जगह आपको बताया था, याद करिए। तो इसको हम लोग याद कर सकते हैं कि सबसे पहले हम लोग बिंब को कहाँ रखते हैं, अनंत पर रखते हैं। उसके बाद हम लोग कहाँ रखते हैं, अनंत और सी के बीच में रखते हैं। फिर हम लोग कहाँ रखते हैं, सी पर रखते हैं। फिर सी और एफ के बीच में रखते हैं, फिर एफ के बीच एफ में रखते हैं, फिर एफ और यहाँ पर ओ के बीच में रखेंगे। तो इन्हीं छह जगहों पर हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पर बिंब को रखना है। और उसके बाद जो प्रतिबिंब बनता है उसको हम लोगों को क्या कर लेना है, बनाना है और उसको याद कर लेना है। तो मैं फिर से यदि आपसे पूछूं कि कितने जगहों पर हम लोग बिंब को रखेंगे तो छह जगहों पर। सबसे पहला कहाँ रखेंगे, अनंत पर। फिर कहाँ रखेंगे, अनंत और सी के बीच में। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सी है, एक है सी वन और दूसरा क्या है सी टू, और एफ वन और है एफ टू।
फिर कहाँ रखेंगे? सी पर रखेंगे, फिर सी और एफ के बीच में, फिर एफ पर, फिर एफ और ओ के बीच में। तो ये ठीक वैसा ही है जैसे हम लोगों ने दर्पण में पढ़ा था। दर्पण में भी हम लोगों ने ऐसे ही यहाँ पर वस्तु को या फिर बोले बिंब को रखा था। तो ये मुख्य अक्ष पर ही आपको बिंब को रखना है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा परिवर्तन होगा। यहाँ पर यह जो उत्तल लेंस है इसमें जो प्रतिबिंब बनता हुआ दूसरी ओर बनता है। तो सबसे पहले हम लोग याद कर ले रहे हैं उत्तल लेंस को। तो आपने जो दर्पण में पढ़ा है उसी प्रकार से यहाँ पर अलग-अलग जगह पर वस्तु को रखना है और उसका जो प्रतिबिंब बनेगा उसको भी याद कर लेना है। तो हम लोग उत्तल लेंस पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहला यदि अनंत पर कोई वस्तु रखा गया है तो उसका इमेज यानी कि प्रतिबिंब कहाँ बनता है? F2 पर बनेगा, ये आपको याद रखना है। तो यदि अनंत पर है तो कहाँ बना? F2 पर। और अनंत और C के बीच में है तो आपको देखना है यहाँ पर इसका बनेगा, मतलब एक स्टेप आप इधर आएंगे तो ये इमेज एक स्टेप यहाँ बनेगा। यदि C पर रखा है तो कहाँ बनेगा? C पर बनेगा। यदि C और F के बीच में रखा है तो ये कहाँ बनेगा? यह C और अनंत के बीच में बनेगा। यदि F पर रखा है तो ये कहाँ बनेगा? अनंत पर बनेगा। और लास्ट यदि F और O के बीच में बना है तो जो इमेज है वह इधर ही बनेगा, यानी प्रतिबिंब इधर ही बनेगा। तो ये यदि आपने याद कर लिया है तो आप आसानी से फिर जो न्यूमेरिकल है उसको बना सकते हैं। एक बार फिर से याद कर लीजिए, यदि प्रति यदि बिंब को हम लोगों ने कहाँ रखा है? अनंत पर रखा है, तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? एफ पर बनेगा। यदि हम लोगों ने एफ अनंत और सी के बीच में रखा है तो सी और एफ के बीच में बनेगा। यदि सी पर रखा है तो सी पे बनेगा, सी और एफ के बीच में रखा है तो सी और अनंत के बीच में बनेगा, एफ पर रखा है तो अनंत पर बनेगा, और यदि एफ और ओ के बीच में रखा है तो इसी साइड बन जाएगा। तो इतना यदि आपने रख, याद कर लिया है तो फिर आप आसानी से यहाँ पर उत्तल लेंस के द्वारा बने प्रतिबिंबों को याद कर सकते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया था कि बिंब को अलग-अलग छह पोजीशन पर रखकर हम लोग उसके प्रतिबिंब को देखते हैं कि कैसा वह बनता है। तो सबसे पहले हम लोगों ने कहाँ रखा है? अनंत पर। तो क्या आप दूसरा बता सकते हैं हम लोग कहाँ रखते हैं? दूसरा रखते हैं हम लोग अनंत तथा सी के बीच में। और आपको तो पता ही है कि जब भी हम लोग ऑब्जेक्ट को रखते हैं, बिंब को रखते हैं, तो इसी साइड हम लोग रखते हैं और मुख्य अक्ष पर ही रखते हैं। यह है मुख्य अक्ष। तीसरा क्या आप बता सकते हैं हम लोगों ने कहाँ रखा था? जी हाँ, सी पर रखा था। और चौथा क्या आप बता सकते हैं कहाँ पर रखना है? तो सी और एफ के बीच में रखना है। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि यहाँ पर ये सब कैपिटल एफ है। तो यहाँ पर हम लोगों को कैसे यहाँ पर वस्तुओं को रखा जाएगा, तो जो इमेज है, जो इसका प्रतिबिंब है, वो कैसा प्राप्त होगा और कहाँ पर प्राप्त होगा, यह देखना है। तो मैंने बताया था कि सबसे पहले हम लोग यदि पैरेलल रेस को गुजारेंगे तो वह एफ से होकर गुजर रहा है। तो यदि अनंत पर कोई वस्तु रखा हुआ है तो उससे यदि हम लोग पैरेलल रेस गुजारते हैं तो वहां वह कहाँ पे मिलता है, वह एफ पर मिलता है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं वह कहाँ मिलेगा, सब एफ पर। इसका मतलब यह जो प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, वह बनेगा एफ पर। यह मैंने अभी आपको तुरंत पढ़ाया है। दूसरा, यह बहुत छोटा होगा, बहुत क्या होगा, छोटा होगा, यह वास्तविक होगा, उल्टा होगा। तो ये कुछ पॉइंट्स आप इसके बारे में लिख सकते हैं। तो ये दूसरा वाला आपको ज्यादा समझ में आएगा। जैसे कि हम लोग देखेंगे कि अनंत तथा यदि सी के बीच में रखा जाए, ये अनंत तथा सी के बीच में यदि ऑब्जेक्ट को रखा गया है तो फिर इसका जो इमेज बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा, वो कहाँ प्राप्त होगा। तो क्या आप बता सकते हैं, मैंने बताया था इसे कि यह कहाँ प्राप्त होगा, एफ और सी के बीच में प्राप्त होगा। तो जैसे हम लोग इधर आते जाएंगे, इमेज इधर बनता जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर एफ और सी, अनंत और सी के बीच में रखा तो एफ और सी के बीच में बना। यदि हम लोग सी पर आते हैं, एक स्टेप और आगे आते हैं, तो ये जो इमेज है वह कहाँ बनेगा, सी पर बनेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ तीसरा, यदि हम लोगों ने सी, हम लोग सी पर आए हैं तो यह जो प्रतिबिंब है वह कहाँ बन रहा है, सी पर बन रहा है। यदि हम लोग सी और एफ के बीच में रखें तो ये इधर बनेगा। तो आप देख सकते हैं सी और एफ के बीच में हम लोगों ने रखा तो ये थोड़ा और इधर बन रहा है। तो इस प्रकार मैंने बताया कि आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं। तो यहाँ यदि देखें तो हम लोग एक पैरेलल रे को गुजारते हैं, तो क्या आप बता सकते हैं पैरेलल रे कहाँ से होकर गुजरेगा, तो यह एफ से होकर गुजरेगा। आप देख सकते हैं यहाँ से एफ से होकर गुजर रहा है। दूसरा ओ से यदि हम लोगों ने किरण को खींचा इस प्रकार से, तो ये दोनों यहाँ पर मिल रहे हैं। कहाँ पर मिल रहे हैं, एफ और सी के बीच में, और यहाँ पर इसका प्रतिबिंब बन रहा है। तो प्रतिबिंब कैसा है, यह प्रतिबिंब छोटा है। दूसरा, यह वास्तविक है, वास्तविक क्योंकि वास्तव में ये कट रहा है इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वास्तविक। तीसरा, यह उल्टा है, मतलब यदि यहाँ पर इस प्रकार से आंख मुंह नाक है तो यहाँ ऐसा प्रतिबिंब उल्टा बन रहा है, तो ये हो गया उल्टा, ये मैंने आपको सिखाया भी है। इसके बाद ये कहाँ बन रहा है, एफ और सी के बीच में बन रहा है, एफ और सी के बीच में बन रहा है। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए, एकदम कंठस्थ होने चाहिए, क्योंकि इससे एक प्रश्न तो आपको जरूर एग्जाम में आता है। और दूसरा, यदि आप न्यूमेरिकल बना रहे हैं, आंकिक प्रश्न बना रहे हैं, तो भी ये आपको पता होना चाहिए। तो यदि मैं पूछूं कि कहां पर बराबर इमेज बनता है, बराबर प्रतिबिंब बनता है, तो आपको उत्तर देना होगा कि सी पर। यदि हम लोग सी पर पिंड को रखते हैं तो आप देख सकते हैं इसका जो प्रतिबिंब है वह बराबर बनता है। तो पहला क्या हो गया, ये बराबर साइज का हो गया।
दूसरा दूसरा फिर वही हो गया, वास्तविक हो गया, उल्टा हो गया, फिर यह सी पे बन रहा है, तो ये सबसे आसान वाला होता है। यदि आप इसको याद करना चाहें तो बहुत आसानी से याद कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप पैरेलल रेज हम लोग ले गए तो ये एफ से गुजर रहा है और ये ओ से जाता हुआ किरण है, तो यहाँ इमेज कहाँ बन रहा है, सी पर ही बन रहा है। तो बराबर बनता है, जितना बड़ा पिंड है, वस्तु है, उतना ही बड़ा उसका प्रतिबिंब भी बन रहा है, उल्टा बन रहा है, वास्तविक बन रहा है। ये सारे पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए। इसके बाद यदि आप सी और एफ के बीच में लिखेंगे तो फिर से ये वास्तविक है, उल्टा है, लेकिन बड़ा है। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे हम लोगों ने रेस को इस प्रकार से गुजारा है तो यहाँ पर ये सी और इन्फिनिटी के बीच में यानी कि अनंत के बीच में यह इमेज बन रहा है, बहुत बड़ा बन रहा है। तो ये सारा चीज आप याद कर सकते हैं, यह भी उल्टा और वास्तविक है। तो बहुत सारे पॉइंट्स आप आसानी से अब याद कर सकते हैं। तो लास्ट दो आप देख सकते हैं, यदि हम लोग वस्तु को आप कहाँ रखते हैं, एफ पर रखते हैं, तो उसका जो प्रतिबिंब है वह अनंत पर बनता है। तो उसके लिए भी हम लोग एक पैरेलल यहाँ से गुजारेंगे तो वह एफ से होता हुआ गुजरेगा, और दूसरा जो ओ से जा रहा है वह इस प्रकार से, तो ये बहुत दूर यानी कि अनंत पर इस प्रकार से हम लोग दिखा रहे हैं, तो अनंत पर इसका क्या बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा। वह बहुत बड़ा होगा, वास्तविक होगा, उल्टा होगा और बहुत बड़ा प्रतिबिंब बनेगा। कहां पर बनेगा, अनंत पर बनेगा। तो इसके बाद जो लास्ट वाला है वो सबसे महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि मैंने बताया है कि यहाँ पर F और O के बीच में अब ऑब्जेक्ट को रखना है। तो यदि हम लोग O और F के बीच में बिंब को रखेंगे तो इस प्रकार से ये आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या है, ये बिंब है, और उससे पैरेलल हम लोग ये एक रेखा इस किरण को ले जाएंगे जो F से गुजरेगा और दूसरा O से हम लोग गुजारेंगे। तो फिर इसको हम लोग पीछे की ओर बढ़ाएंगे, काल्पनिक रेखा खींचेंगे, तो आप देख सकते हैं इसका जो इमेज है यानी कि प्रतिबिंब है इस ओर बन रहा है। तो इसका प्रतिबिंब क्या हो गया, सीधा हो गया, बड़ा हो गया, काल्पनिक हो गया, और क्या हो गया, यह काल्पनिक के साथ सीधा भी है, बड़ा भी है, काल्पनिक है, और यह इसी ओर बन रहा है, मतलब जिस ओर वस्तु है उसी ओर यह बन रहा है। तो ये वाला सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सबसे अलग है। आपने देखा कि बाकी ज-, बाकी जो, अ, पोजीशन था उसमें सारा जो प्रतिबिंब था दूसरे साइड बन रहा था, सब उल्टा था, वास्तविक था, लेकिन यह एक ही है जिसमें क्या बन रहा है, काल्पनिक बन रहा है, सीधा बन रहा है। तो ये आपको याद रखना होगा, एकदम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही जरूरी है। यदि अब हम लोग बात करें यहाँ पर उत्तल ले-, अवतल लेंस की, तो अवतल लेंस में तो बहुत ही आसान है, क्योंकि आप जानते हैं जो जो हम लोगों ने उत्तल दर्पण पढ़ा था, ठीक वैसे ही अवतल दर्पण यहाँ, अवतल लेंस यहाँ हम लोगों को पढ़ना है। बस दो ही कंडीशन हम लोग को समझना है। तो सबसे पहला, यदि वस्तु को हम लोग अनंत पर रखते हैं तो अनंत पर रखेंगे तो प्रकाश की किरणें इस प्रकार से जाएंगी, आप देख सकते हैं, तो वह वह क्या होगा, एफ से गुजरता हुआ प्रतीत होगा, यानी कि इसका जो इसका जो प्रतिबिंब है वह छोटा होगा, और क्या होगा, काल्पनिक होगा, और क्या होगा, सीधा होगा। ये सारा चीज इसके बारे में लिख सकते हैं, और बहुत छोटा होगा, माइन्यूट होगा। इसके बाद दूसरा कंडीशन होता है, यदि ओ और अनंत कहीं भी इसके बीच कहीं भी रखा जाए पिंड को, तब कहाँ बनेगा, तो इस प्रकार से यदि हम लोगों ने यहाँ पर पिंड को रख दिया है तो यहाँ हम लोग पैरेलल खींचते हैं, यानी कि समानांतर, तो यह एफ से यहाँ पीछे की ओर इसको हम लोग मिलाते हैं, और दूसरा यह ओ से जाता हुआ मिल रहा है, तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि एफ और ओ के बीच में यहाँ प्रतिबिंब बनता है। हमेशा कहाँ बनेगा, एफ और ओ के बीच में ही बनेगा। तो यहाँ पर दो जगह प्रतिबिंब बनेगा, एक तो एफ पर बनेगा और दूसरा एफ और ओ के बीच में बनेगा। तो ये बहुत ही आसान है याद करना। तो क्या हो गया, एफ और ओ के बीच में बन रहा है। दूसरा आप बता सकते हैं ये वास्तविक है या काल्पनिक है, तो ये काल्पनिक होगा। तीसरा ये कैसा होगा, छोटा होगा। चौथा ये कैसा होगा, सीधा होगा। तो इस प्रकार से ये सारा पॉइंट्स आप यहाँ लिख सकते हैं। तो इसका उपयोग करके फिर हम लोग क्या करते हैं, फिर न्यूमेरिकल को हम लोग सॉल्व करते हैं। धन्यवाद।